सो SCIENCE MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फाइनली BSc NURSING, GNM और ANM वालों के लिए यहाँ पर बहुत ही बड़ी तिगुनी खुशखबरी आ चुकी है। जी हाँ बिल्कुल, यहाँ पर काफ़ी सारी वैकेंसी रिलीज हो चुकी है। नंबर वन आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे, नंबर टू आपके अपने स्टेट से, नंबर थ्री एम्स की तरफ से। ठीक है, तो वन बाय वन करके यहाँ पर देख लेते हैं कौन कौन अप्लाई कर सकता है और यहाँ पर सैलरी कितनी रहने वाली है, अप्लाई का प्रोसेस क्या रहने वाला है और इसमें सिलेक्शन का प्रोसेस क्या रहने वाला है। चलिए पूरा अपडेट यहाँ पर देख लेते हैं। सो यहाँ पर मैंने आपसे पहले बोल रखा है कि नर्सिंग वालों के लिए जब वैकेंसी आती है तो यहाँ पर छप्पर फाड़ के काफ़ी सारी वैकेंसी निकलती है। तो ये नंबर वन वैकेंसी कहाँ से निकली है चलो देख लेते हैं। और चैनल आपने सब्सक्राइब कर रखा है, बेल आइकन पर प्रेस कर रखा है तो 100% गारंटी है आपका गवर्नमेंट जॉब लगना तय है। तो ये आपकी वैकेंसी निकली है ट्रांसलेशन स्वास्थ्य विभाग से। नर्सिंग वालों के लिए हर एक विभाग से वैकेंसी निकलती है, चाहे वो पुलिस का विभाग हो, चाहे वो आर्मी का हो, चाहे वो मिलिट्री का हो, चाहे वो आपके एयरफोर्स का हो, ठीक है, चाहे वो रेलवे का हो, हर एक क्षेत्र से वैकेंसी निकलती है। तो इसी प्रकार ट्रांसलेशन डिपार्टमेंट से वैकेंसी निकल चुकी है और यहाँ पर स्टाफ नर्स की पोस्ट रहने वाली है, जिसमें बीएस NURSING, GNM और ANM विद्यार्थी अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पर जो पे स्केल रहने वाला है थर्टी वन थाउजेंड पर मंथली यहाँ पर रहने वाला है। परमानेंट वैकेंसी है, शानदार वैकेंसी है, ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं, चाहे वो राजस्थान के हो, मध्य प्रदेश के हो, यूपी के हो, बिहार के हो, दिल्ली के हो, कहीं के भी हो, अप्लाई कर सकते हो। सो विद्यार्थियों, ये जो वैकेंसी है आपके ट्रांसलेशन से, इसका ऑफिशियली अपडेट हम आपको दिखाएंगे वेबसाइट पर जाके, ताकि आपको यकीन हो जाए, ताकि आपको विश्वास हो जाए। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि इंटरेस्टेड कैंडिडेट आपको किस प्रकार से अप्लाई करना है विद्यार्थियों। इसका इंटरव्यू होगा, सीधी भर्ती रहने वाली है, कोई भी एग्जाम नहीं है आपका, ओनली यहाँ पर रिटन टेस्ट उसी टाइम पे हो जाएगा थोड़ा बहुत, ठीक है। और यहाँ पर ट्वेंटी नाइन नवंबर दो हज़ार बाईस ये टाइम आप देख लो, इस पर आपको जाना होगा, ठीक है। ये इसका लास्ट रहने वाला है, बाकी इसका इंटरव्यू कब होगा वो देख लो आप, ठीक है। इंटरव्यू की डेट यहाँ पर मेंशन की हुई है कि इंटरेस्टेड कैंडिडेट, ये देखो सभी का आप यहाँ पर देख सकते हो हर एक पोस्ट का। तो इंटरव्यू के बेसिस पे ये रहने वाला है, अभी पूरा हम दिखा देंगे। ये एड्रेस आप यहाँ पर देख सकते हो। तो चलो पहले ऑफिशियली अपडेट हम आपको दिखा देते हैं।
सो विद्यार्थियों, आपको यकीन दिलाने के लिए हम आ चुके हैं इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर T H S T I dot R E C dot in, ये इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है, देख सकते हो। और यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कैरियर का ऑप्शन, ठीक है, ये कैरियर वाला ऑप्शन देखो यहाँ पर, तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो यहाँ पर जॉब का ऑप्शन आपको दिखेगा, तो जॉब पे आपको क्लिक करना। तो जैसे आप जॉब पे क्लिक करते हो तो नया इंटरफेस ओपन होकर हमारे सामने आ जाता है। जैसे हमने यहाँ पर क्लिक किया कैरियर, उसके बाद जॉब, तो यहाँ पर जॉब का सेक्शन ओपन होकर आ गया, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। तो अप्लाई ऑनलाइन, ठीक है, ये देखिए। और यहाँ पर ये रहा आपका स्टाफ नर्स की वैकेंसी का अपडेट। अब तो वीडियो को लाइक कर दो, पूरा प्रूफ मैंने आपको यहाँ पर दिखा दिया। तो यहाँ से वाल के इंटरव्यू और ये लास्ट डेट 29 नवंबर दिखा रखी है, क्लियर। अब अप्लाई कैसे करना है, यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, तो इस पर आपको क्लिक करना है। तो ये देखो अब नया पेज ओपन हो रहा है आपके सामने। और काफ़ी सारे विद्यार्थी बोलते कि साइबर कैफ वाले तो अप्लाई नहीं कर सकते, वो मना कर देते, तो कोई दिक्कत नहीं, आप घर बैठे कर सकते हो। उनको वेबसाइट तो बताओ पहले आप, जो हम टेलीग्राम पर सेंड करते हैं आपको। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे विद्यार्थियों, यहाँ पर लिंक एक्टिव हो चुका है हर एक पोस्ट के लिए, देख सकते हो। जिसके लिए ऑनलाइन अप्लाई का आ रहा है, यहाँ पर ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हो और ये लिंक एक्टिव हो जाएगा, ठीक है। और जहाँ पर इंटरव्यू होने वाला है वहाँ पर आपको इंटरव्यू देने ही जाना है डायरेक्ट, क्लियर। अब ये आपके ट्रांसलेशन वाली जो वैकेंसी है इसका पूरा अपडेट हमने यहाँ पर आपको दे दिया। एक और वैकेंसी है आपके अपने स्टेट से, उसके बाद फिर एम्स की वैकेंसी है, क्योंकि एक साथ तीन गुनी खुशखबरी आपके लिए आ चुकी है। तो देख लेते दूसरी वैकेंसी को भी। जैसा कि विद्यार्थियों आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर जितनी भी वैकेंसी हम आपको बताएंगे सारी की सारी बीएससी NURSING, GNM और ANM तीनों के लिए बराबर रहने वाली है, क्योंकि ANM वालों के भी काफ़ी सारे कमेंट आते हैं, सर हमारी वैकेंसी कब आएगी, तो ये लीजिए आप, तीनों की यहाँ पर एक साथ आ गई। तो राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन मध्य प्रदेश की वैकेंसी है और यहाँ पर है स्टाफ नर्स के लिए दो हज़ार छप्पन पद, और यहाँ पर है सुविधा स्टाफ नर्स पुरुष के लिए टू एट एट, दो सौ अट्ठाईस पद, क्लियर। और यहाँ पर B S NURSING G N M, ठीक है, ये आपका होना चाहिए। अब आप बोलेंगे सर ANM की, तो ANM की वैकेंसी अलग से निकली है, ठीक है, ये तो है BSc NURSING और GNM वालों के लिए। अगर आप अप्लाई करना चाहते हो यहाँ पर, तो ये जो वेबसाइट है W W W dot S A M S dot com dot in, इस पर आप जाकर अप्लाई कर सकते हो। अभी हम आपको बताएंगे। और यह आवेदन करने की डेट 25 नवंबर से 22 दिसंबर तक, क्लियर। तो ये इंपॉर्टेंट डेट रहने वाली है। यहाँ पर पूरा विवरण आप देख सकते हो, कौन सी कैटेगरी के लिए कितना पद यहाँ पर निकला हुआ है। और भी चलो यहाँ पर देख लेते हैं।
BSc NURSING और GNM की आपने देख ली, अब यहाँ पर ANM का भी आप देख लो, ये रहा ANM का 1200 पदों पर, ठीक है। एजुकेशन क्वालिफिकेशन सेम वही है, टेन प्लस टू और ANM certificate आपके पास होना चाहिए। ये मध्य प्रदेश के रहने वाली है, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन, ठीक है। और पदों की संख्या देख लो, अनरिजर्व का 324 है, आर्थिक रूप से कमजोर का 120 है, अनुसूचित जनजाति का 240, जनजाति का यहाँ पर 240 और सूचित जाति एक सौ बानवे, ठीक है। और यहाँ पर पूरा विवरण आप देख सकते हो। पीडीएफ की चिंता आपको बिल्कुल भी नहीं करनी है। जो TELEGRAM CHANNEL है हमारा, लिंक नीचे दे रखा है उसका, उसको अगर आपने फॉलो कर रखा है तो ये सारे पीडीएफ फ्री में आपको वहाँ पर मिल जाएंगे। तो ये ANM की वैकेंसी को अप्लाई कहाँ से करना है, सेम वही वेबसाइट sams.com.in। अब आप बोलेंगे सर आप अभी दिखा दो अप्लाई करके, तो चलो दिखा देंगे। ये 16 से 12 दिसंबर तक फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। तो चलिए विजिट करते हैं sams.com.in website पर। सो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे हम आ चुके हैं ऑफिशियल SAMS वाली वेबसाइट पर, ठीक है। तो आपके सामने पूरा प्रोसेस हम करेंगे ताकि आपको यकीन हो जाए, ताकि आपको विश्वास हो जाए, और विश्वास बहुत ज़रूरी है आपके लिए, विश्वास दिलाना। तो ऑफिशियली आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे ये रहा अपडेट, ठीक है। तो इस पर आपको क्लिक आउट कर लेना है। तो जैसे आप क्लिक करते हो नया इंटरफेस ओपन होकर आ जाएगा। हाँ, इस पर आपको क्लिक करना है तो नया पेज ओपन होगा अभी। फाइनली नया पेज ओपन हो गया और यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन आ गया। क्लियर। लास्ट डेट यहाँ पर 12 दिसंबर रहने वाली है, इससे पहले पहले आपको अप्लाई करना है। तो अप्लाई यहाँ पर क्लिक कर दिया तो यहाँ पर अप्लाई का ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा होगा, इस पर आपको क्लिक करना है। तो ये लीजिए, यहाँ पर अगेन ऑरेंज कलर में आपको अप्लाई का ऑप्शन मिलेगा, इस पर आपको क्लिक करना है। तो ये फॉर्म आपको भरना होगा, ठीक है। ये फॉर्म आपको भरना होगा, यहाँ से पंजीकरण आपको करना होगा। सबसे पहले नाम, पता, एड्रेस, मोबाइल नंबर, ईमेल, ये बेसिक जानकारी आपको भरनी होगी। अगर आप नहीं भर सकते तो आपका जो साइबर कैफ़े है उसको बता दो इसके बारे में, ये वेबसाइट है और इस प्रकार से आपको भरना है। आप वेबसाइट बता दो, वो भर देंगे, ठीक है। इसके बाद नंबर थ्री आती है आपकी एम्स की। जी हाँ बिल्कुल, एम्स की तरफ से सीनियर रिसर्च की वैकेंसी निकली, जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। और यहाँ पर जॉब का डिस्क्रिप्शन भी आप देख पा रहे होंगे। इंटरव्यू के बेसिस पे ये आपके लिए रहने वाली है, तो चाहे तो आप यहाँ पर भी कंसिडर कर सकते हो। और वैसे भी एम्स का नाम तो चलता है। इंटरव्यू कब है? 29 नवंबर को। लास्ट डेट कब है? 26 नवंबर। ये ईमेल रहा, पूरा अपडेट देख लो पहले आप।
यहाँ पर आप पूरा अपडेट देख पा रहे होंगे। ये फॉर्मेट आपको भरना है, father's name, category, address, email, ये पूरा आपको भरना है। कौन से ईयर में आपने पास किया था, ये पूरा बायोडाटा इस प्रकार आप देख सकते हो इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज में। ये देखिए, तो ये फॉर्मेट कहाँ पर मिलेगा आपको, काफ़ी सारे विद्यार्थियों का इंक्वायरी रहती है। तो ये जितने भी फॉर्मेट है हम आपको सेंड करेंगे टेलीग्राम पर, और अभी तक अगर आपने फॉलो नहीं किया है तो फॉलो कीजिए, तभी पॉसिबल है आपका गवर्नमेंट जॉब लगना, नहीं तो आधा अधूरा काम हो जाएगा। अपडेट तो हम यहाँ पर दे देते, बट पीडीएफ भी आपको चाहिए ना फ्री में, तो पीडीएफ के लिए टेलीग्राम को फॉलो करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पर आपने देखा कि आपके लिए ट्रांसलेशन डिपार्टमेंट से, मध्य प्रदेश से और ये एम्स से वैकेंसी निकल चुकी है। अगर आप यहाँ पर अप्लाई नहीं करना चाहे तो एम्स जोधपुर में ट्राई कर सकते हो। एम्स जोधपुर से भी वैकेंसी लेटेस्ट यहाँ पर निकल चुकी है। इसका पीडीएफ भी टेलीग्राम पर आपको मिल जाएगा। ये देखिए सीनियर स्टाफ नर्स, ठीक है, और ये एजुकेशन क्वालिफिकेशन आप यहाँ पर देख सकते हो। इंटरव्यू के बेसिस पे रहने वाले अधिकतर यहाँ पर इंटरव्यू हो रहा है अधिकतर हर जगह, क्योंकि यहाँ पर तुरंत आपका सिलेक्शन हो जाता है, गवर्नमेंट जॉब आप पा लेते हो। सो बेसिकली ये है टेलीग्राम Mksbro5। अगर नाम से नहीं मिल रहा है तो लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, ठीक है। कोई डाउट है तो कमेंट करके बता सकते हो और टेलीग्राम को फॉलो कर सकते हो पीडीएफ पाने के लिए फ्री में।